हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं व्हाट्स फॉर ब्रेकफास्ट लेसन के question and answer English class first. Okay, तो आइए सबसे पहले हम लोग इस लेसन को स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रॉब्लम इस लेसन में दिया गया है फिल इन द ब्लैंक्स, हमें खाली स्थान को भरने हैं। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। पहला है Ali had a big sandwich for breakfast, यानी अली के पास एक बड़ा सा सैंडविच था अपने ब्रेकफास्ट करने के लिए। ठीक है, तो पहले में आपको भरना है सैंडविच। दूसरा है mother cut a tomato into a thin slices, यानी अली की जो मम्मी थी वह टमाटर को पतले पतले स्लाइस में क्या करती हैं, काटती हैं। देन सेकेंड नंबर में आपको भरना है स्लाइसेस। थर्ड है mother peeled the cucumber and cut into the slices, यानी अली की जो मम्मी रहती हैं वह खीरे को छीलती हैं और छील कर उसके छोटे छोटे स्लाइस में उसको काटती हैं। ठीक है, थर्ड में आपको भरना है पील्ड। पील्ड मीन्स होता है छीलना या छिलका निकालना। फोर्थ है chop chop the bell peppers were cut into tiny pieces, यानी बेल पेपर मीन्स होता है शिमला मिर्च। जो अली की मम्मी हैं वो क्या करती हैं, चॉप बोर्ड पर रख कर शिमला मिर्च को छोटे छोटे टुकड़ों में काटती हैं। पांचवा है Ali wanted to say thank you but his mouth was full, यानी सैंडविच खाते समय अली अपने मम्मी को थैंक यू बोलना चाहता था लेकिन उसका जो मुंह था उस सैंडविच से भरा हुआ था। आगे चलते हैं, यहाँ पे दिया गया है number the sentences in the right order. हमें क्या करने हैं, नंबर लिखने हैं कि कौन से सेंटेंस किस जगह पर हुआ। ठीक है, यानी किस नंबर पर हुआ। तो सबसे पहले इस लेसन में क्या हुआ था, mother was making something with tomato, यानी जो अली की मम्मी थी वह टमाटो के साथ कुछ बना रही थी, तो इसको हम लोग देंगे पहला नंबर। ठीक है, दूसरा क्या हुआ इस लेसन में, mother ask Ali to bring things from the fridge, यानी अली की मम्मी ने अली से कहा कि तुम फ्रिज से कुछ सामान लेकर आओ। ठीक है, तो इसको हम लिखेंगे दूसरा नंबर। ठीक है, तीसरा नंबर क्या हुआ इस लेसन में, Ali brought a cucumber, bell peppers and cheese. Ali जो फ्रिज से क्या क्या लाता है, ककम्बर लाता है मतलब खीरा लाता है, शिमला मिर्च लाता है और चीज लाता है यानी पनीर लाता है फ्रिज से। ठीक है, तो इसको करेंगे हम तीसरे नंबर पर। ठीक है, चौथे नंबर पर क्या करेंगे हम लोग, अली वाज हंग्री, अली जो था काफ़ी भूखा था। ठीक है, इसको हम करेंगे चौथे नंबर पर। ठीक है, और पांचवें नंबर पर फाइनली क्या होता है लास्ट में, mother gave Ali a big sandwich to eat, यानी अली की मम्मी लास्ट में क्या करती हैं, अली को एक बड़ा सा सैंडविच देती हैं खाने के लिए। ठीक है, तो इसको हम करेंगे पांचवें नंबर। ठीक है, तो आप इस तरह से अपने नोटबुक में इसको राइट ऑर्डर में इसको लिख सकते हैं इस तरह से। ओके, सो नेक्स्ट देखते हैं।
यहाँ पर है आंसर दिस क्वेश्चंस, हमें इस क्वेश्चंस का आंसर्स देने हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन इसमें पूछ रहा है कि what was Ali's mother making, यानी जो अली की मम्मी थी वो क्या बना रही थी। इसका आंसर है Ali's mother was making the sandwich, जो अली की मम्मी थी वो सैंडविच बना रही थी। क्वेश्चन नंबर टू है what did the mother do with the cucumber, यानी जो अली की मम्मी थी वो खीरे के साथ क्या कर रही थी या खीरे से, खीरे से क्या बना रही थी। तो इसका आंसर है she quickly peel the cucumber and cut into the thin slices, यानी जो अली की मम्मी थी वो खीरों को क्या करती है, सबसे पहले छीलती हैं, उसका छिलका निकालती हैं और इसको छोटे-छोटे स्लाइसेस में काटती हैं। क्वेश्चन थर्ड है what did the mother do with the bell peppers, यानी जो अली की मम्मी हैं वह शिमला मिर्च के साथ क्या करती हैं या उसको क्या बनाने में यूज करती हैं। तो इसका आंसर है mother put bell peppers on the chopping boards and the bell peppers cut into tiny pieces, ठीक है। सबसे पहले अली की मम्मा क्या करती हैं, उस शिमला मिर्च को एक बोर्ड पर रखती हैं और उसके बाद उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काटना शुरू करती हैं। क्वेश्चन फोर है why could Ali not see what his mother was making, यानी अली क्यों नहीं देख पा रहा था कि उनकी मम्मी क्या बना रही हैं उनके लिए। तो इसका आंसर है he was too small to see the top of the kitchen table, यानी जो अली था वो काफ़ी छोटा था और वो किचन टेबल को नहीं देख पा रहा था। So he could not see what his mother was making, so इसलिए वो नहीं देख पा रहा था कि उसकी मम्मी उसके लिए क्या बना रही हैं। क्वेश्चन फिफ्थ है Ali wanted to say thank you but he could not, why. Ali thank you बोलना चाहता था अपनी मम्मी को लेकिन वो नहीं बोल सका, ऐसा क्यों? तो इसका आंसर है Ali wanted to say thank you to his mother but his mouth was full. Ali जो था अपने मम्मी को थैंक यू बोलना चाहता था उस सैंडविच के लिए, लेकिन उसका जो मुंह था उस सैंडविच से भरा हुआ था, इसलिए वो नहीं बोल पा रहा था। यहाँ पे जो वीडियो होती है समाप्त होती है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है please like and subscribe my channel. Thank you so much.